से आज के तीन बड़े स्टॉक्स हमारा खास सेगमेंट त्रिमूर्ति सेगमेंट समझ लेते हैं। शरद बताएं।
जी बिल्कुल, ऑटो स्पेस और ऑटो एंसिलरी स्पेस में जो है बहुत इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री बस चल रही है और जो है यहाँ पे इस कंपनी Syma SGS की जो है मैनेजमेंट मीट हुई थी बॉबकैप सिक्योरिटीज़ द्वारा और उन्होंने कहा है कि वो इंडस्ट्री ग्रोथ को जो है बीट करने वाले हैं वित्त साल 2023 में और जो उनके ऑपरेटिंग मार्जिन्स है वो जो है 11% से लेकर 15% तक रहेगी, यानी कि जो कह सकते हैं अर्ली डबल डिजिट ग्रोथ। इसके अलावा कैपेसिटी एडिशन ट्रैक पे है ईएमएस डिवीजन के लिए और हाई मार्जिन अपॉर्चुनिटीज़ वो ढूंढ रहे हैं इंडस्ट्रियल और हेल्थ केयर सेगमेंट पे और ऑटो वर्टिकल और ईवी ट्रांजिशन का जो थीम है उसके कारण डिमांड स्ट्रेंथ जो है स्ट्रॉन्ग लग रहे हैं। हालांकि कंपटीशन ज़रूर रहने वाली है लेकिन कोई प्राइसिंग प्रेशर नहीं दिखेगा, तो ये इंपॉर्टेंट कमेंट्री आ रही है इस कंपनी से। दूसरा स्टॉक फोकस में रहेगा Shyam Metalics और यहाँ पे जो है उन्होंने तीसरा कंपनी मित्तल कॉर्प को जो है एक्विजिशन को कंप्लीट किया है और उन्होंने कहा है कि जो टोटल प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो 63% जो है करंट लेवल से आगे बढ़ाने वाले हैं। ऑलमोस्ट 15 मिलियन टन्स पर एनम का ये आंकड़ा रहने वाला है और जो कैपेक्स टारगेट रखा है कंपनी ने वो रखा है 10,000 करोड़ रुपए अगले 5 साल में और ये जो है इंटरनल एक्रूअल्स द्वारा जो है कंटिन्यू करेंगे। और तीसरा स्टॉक फोकस में रहेगा सुदर्शन केमिकल। यहाँ पे नॉर्जस बैंक जो सेंट्रल बैंक है नॉर्वे की वो 1% स्टेक की जो है बिकवाली की थी, बल्डिल्स डेटा में आया था और ऑलमोस्ट 377 रुपीज़ प्रति शेयर पे जो ये डील हुई थी। अब जो है स्टेक नॉर्जस बैंक का गिर के 1.41% हो गया है। अगर स्टॉक के बारे में बात करें तो 2022 के हाई से अब 36% का करेक्शन देखने मिला है। हालांकि जो प्रीवियस एक या दो सेशन में जो है आप कह सकते हैं स्टॉक में एक मूवमेंट आया है बॉटम से और स्टॉक जो है अभी 50 डीएमए से ऊपर है।
इनफैक्ट सुदर्शन केमिकल कल भी ट्रेड में काफ़ी मजबूत था और उसका एक डेढ़ महीने का ग्राफ देखें तो एक करेक्टिव फेज से बाहर आ रहा है। और जरा चार्ट लिखे एडिटर साहब, और काफ़ी इंस्टीट्यूशनल एक्शन उसके अंदर हो रहा है। एक चार्ट चेक ले लेते हैं, लेकिन पहले मैं ग्राफ देखना चाहूँगा और थोड़ा लंबा ग्राफ लाइए, तीन चार महीने का। आ, छः महीने में गिरावट है, तीन महीने का लेके आइए डॉक्टर साहब।
छह महीने में गिरावट है, करीब दस परसेंट की गिरावट।
हम्म, तो ये एक बार नीचे में 370 का लो बना के इस समय 400 की तरफ आया है। कुछ जरा एक बार चार्ट चेक करेंगे।
जी हाँ जी, द गुड थिंग इज कि कल भी, कल का भी जो लो बना था वो 370 के आसपास ही बना था, जो इसका रिसेंट लो है। तो करीब 2 से 3 बार यू नो पिछले 5 से 7 सेशन में इसने इस लेवल को टेस्ट किया है और वहां से रिबाउंड किया है। तो सजेस्ट करें कि medium term trend, medium term trend जो है इसका शायद यू नो अपवर्ड्स हो सकता है, क्योंकि एक यू नो बॉटम बनते हुए देखा है 370 के आसपास, जो अब एक अच्छा खासा सपोर्ट रहेगा। वॉल्यूम एक्शन काफी अच्छा है। कल के जो प्राइस, यू नो कल का जो प्राइस एक्शन है उसके चलते ही अपने काफी मूविंग एवरेजेस जो है क्रिटिकल उनके ऊपर आके यू नो प्लेस्ड है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे फ्रेश लॉन्ग कर सकते हैं। यहाँ पे आप एक टाइट स्टॉप लॉस लेके चलिए 385 का। The next move could take it to 410 and then I'd say about 430। तो यू नो अच्छा खासा इसमें एक अप ट्रेंड शुरू हो सकता है।
ठीक है, तो 430 तक के टारगेट्स यहाँ पर आ, नजर आ सकते हैं। पिछले तीन महीने में आउट परफॉर्मेंस या परफॉर्मेंस ही नहीं दिखी, लेकिन यहाँ से इस खबर के बाद एक अप ट्रेंड टेक्निकल चार्ट्स पर भी दिख रहा है। Syma SGS के मैनेजमेंट मीट के टेक अवेज आते हुए दिखे और संतोष, इस पर आपसे राय जानना चाहेंगे क्योंकि एफ वाई ट्वेंटी थ्री में इंडस्ट्री से ज्यादा ग्रोथ की उम्मीद कंपनी का मैनेजमेंट जता रहा है। ऑपरेटिंग मार्जिन भी ऑलमोस्ट टू एक्स होने का अनुमान इनकी तरफ से आते हुए और ऑटो वर्टिकल में ईवी डिमांड में जो मजबूती होगी उसका एक असर दिखेगा। टेक्निकली चार्ट चेक कीजिए, बताएं, क्योंकि कल भी हमने देखा करीब आधे परसेंट की तेजी इस स्टॉक में नजर आई थी।
यस, इसका चार्ट लिमिटेड है, लेकिन एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि जिस दिन इसकी लिस्टिंग हुई थी उस दिन इसने बड़ी तेज़ी दिखाई थी और उस दिन के लो के आसपास ये फिर से इसमें एक्युमुलेशन होते दिख रहा है। तो मुझे लगता है यहाँ पे काफ़ी अच्छा बेस बन रहा है टू सेवेंटी रुपीज़ के आसपास। तो आ, कोई ट्रेड लेना चाहे तो दो पोजिशनल बेसिस पे दो सौ साठ रुपये का स्टॉप लॉस लगा के यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट कर सकता है। ऊपर में पहला टारगेट तीन सौ रुपये का आता है, अगर ये तीन सौ रुपये के ऊपर सस्टेन कर जाता है तो स्टॉक में फिर साढ़े तीन सौ रुपये तक की भी रैली देखने को मिल सकती है।
ऑलराइट, ठीक है, ये कुछ स्टॉक्स अहम, इन पर आप नजर जरूर रखें। कुछ और स्टॉक।